इस 84 एम्पियर की बैटरी ने इन 150 AH की बैटरी को चौंकाने वाला आंकड़ा जो हमें मिल रहा है, अभी तक 500 वाट का लोड इसका टिका हुआ है। सर्विस और रिप्लेसमेंट की कंडीशन को भी जांच परख कर तभी बैटरी खरीदें। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में Livfast 150 AH 3 year warranty, Livguard 150 AH 3 year warranty, lithium battery 84 AH 5 year warranty का फुल कंपैरिजन वीडियो आपको दिखाने वाले हैं। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। कंप्लीट आपको बताएंगे कि क्या लिथियम की बैटरी फायदे का सौदा है या घाटे का सौदा है। तो सबसे पहले इन बैटरियों का वेट आपको दिखा देते हैं। वेट मशीन में Livfast की बैटरी का वेट हम देख रहे हैं 53.690 केजी है। Livguard की बैटरी का वेट 54.320 केजी है। और आज की वीडियो में जो 84 एम्पियर 12 वोल्ट में लिथियम की बैटरी हम ले रहे हैं उसका वेट हुआ है 9.110 केजी। दोस्तों, तीनों बैटरियों को टेस्टिंग काउंटर पर रख लिया गया है। यह बैटरी धोनी के सामने बोनी है, पर आज देखते हैं कि क्या रिजल्ट निकलता है। वीडियो अधिक लंबा न हो इसलिए हमने इन तीनों बैटरियों को डिस्चार्ज कर लिया है। तीनों ही inverter देख रहे हैं कि लो बैटरी का इंडिकेटर आया हुआ है, फिर भी एक बार इनको ऑफ करके ऑन करके मैं आपको दिखा देता हूं। तीनों inverter चालू हो गए हैं, तीनों की हीटिंग रोड चल रही है और यह inverter लो बैटरी देकर कट ऑफ हो चुका है। यह inverter भी लो बैटरी देकर कट ऑफ हो चुका है और दोस्तों यह inverter भी लो बैटरी देकर ऑफ हो चुका है। बैटरियों को डिस्चार्ज इसलिए किया गया है कि कोई बैटरी कंपनी से कम या ज़्यादा charge हो सकती है, तो पहले इनको समान रूप से डिस्चार्ज कर लिया जाता है जिससे आगे की टेस्टिंग में एक्यूरेसी अच्छी आ सके। और अब इनसे लोड को हटाकर इन बैटरियों को चार्जिंग पर लगाते हैं। तीनों ही टेस्टिंग बोर्ड में यूनिट को हमने टेयर जीरो कर लिया है। एक बार आपको कैमरे में दिखा देते हैं। Livfast की बैटरी के साथ जो टेस्टिंग मीटर लगा है इसमें यूनिट को देख रहे हैं कि टेयर जीरो है। लिथियम फॉस्फेट बैटरी के साथ जो मीटर लगा है इसमें भी यूनिट को टेयर जीरो कर लिया है और Livguard बैटरी के साथ जो मीटर लगा है इसमें भी यूनिट को टेयर जीरो कर लिया है। और अब तीनों की एक साथ चार्जिंग स्टार्ट कर देते हैं और 230 वाट की एनर्जी से इसने बैटरी को charge करना शुरू कर दिया है। इस inverter ने भी 205 वाट की एनर्जी से इस लिथियम फॉस्फेट बैटरी को charge करना शुरू कर दिया है और इस inverter ने भी 230 वाट की एनर्जी से इस बैटरी को charge करना शुरू कर दिया है। और जब तक तीनों बैटरी फुल charge नहीं हो जाती तब तक चार्जिंग को चलने देते हैं। तब तक दोस्तों यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो कमेंट कर लेना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर लेना और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों बैटरियों को चार्जिंग पर लगे हुए 12 घंटे हो चुके हैं। हमारी जो लिथियम फॉस्फेट बैटरी है यह साढ़े चार घंटे में charge हो गई थी और Livfast और Livguard की लेड एसिड बैटरियों को charge होने में छः घंटे का समय लगा था। इस समय तीनों ही बैटरियां ट्रिकल चार्जिंग पर हैं। एक बार आपको डिस्प्ले भी दिखा देते हैं कि कितने एम्पियर से इस समय बैटरी charge हो रही है और किस बैटरी ने कितना यूनिट का कंजप्शन किया है। Livfast 150 AH की बैटरी पर लगा हुआ डिस्प्ले हम देख रहे हैं कि 18 वाट से चार्जिंग हो रही है, ट्रिकल चार्जिंग पर है और यूनिट इसने कंजप्शन किया है 1.96। एक यह छोटी सी लिथियम फॉस्फेट बैटरी 84 AH की है, 10 वाट की एनर्जी से charge हो रहा है, यानी चार्जिंग बंद ही है इस समय, और इसने 1.51 यूनिट का कंजप्शन किया है। तीसरी battery Livguard lead acid battery 150 AH 39 वाट की एनर्जी से charge हो रही है और इसने 2.17 यूनिट का कंजप्शन किया है। दोस्तों आज की वीडियो को अंत तक जरूर देखना। आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूजफुल होने वाला है क्योंकि कंपैरिजन में मात्र 84 एम्पियर की एक लिथियम फॉस्फेट बैटरी है। दोस्तों तीनों बैटरियों को चार्जिंग से हटाकर लोड इनके साथ कनेक्ट कर लिया है और समय आप देख रहे हैं कि तीन बजकर तीस मिनट हुआ है, 3:33 का समय है। तीनों inverter ऑन कर देते हैं। तीनों inverter चालू हो गए हैं, अभी लोड चालू नहीं किया है। इनके जो यूनिट है इसको भी टेयर जीरो कर लेते हैं। यहाँ पर यूनिट 1.97 हम देख रहे हैं, इसको टेयर जीरो कर देते हैं और लोड को चालू कर देते हैं। इसी प्रकार दूसरे मीटर में 1.5 यूनिट आ रहा है, टेयर जीरो इसको कर देते हैं और लोड को चालू कर देते हैं। 2.17 यूनिट आ रहा है, टेयर जीरो इसको कर देते हैं, यूनिट जीरो हो गया और लोड को चालू कर देते हैं। और दोस्तों तीनों मीटर में एक बार लोड भी दिखा देते हैं किस पर कितना लोड चल रहा है। जो Livfast वाली बैटरी है इस पर लोड चल रहा है 480 वाट का। जो लिथियम फॉस्फेट बैटरी है इसके साथ जो लोड लगा है 566 वाट का। लिथियम वाली बैटरी पर लोड सबसे अधिक चल रहा है। जो Livguard वाली बैटरी है इस पर लोड चल रहा है 400 वाट। तीनों बैटरियों पर लोड चालू कर दिया गया है। लिथियम वाली बैटरी पर हमने देखा है कि लोड सबसे अधिक चला है, क्योंकि जो lithium battery होती है इसके वोल्ट लेड एसिड बैटरी से अधिक होते हैं, तो इसलिए लोड ज़्यादा रहेगा। समय वही साढ़े तीन बजे लोड हमने चालू कर दिया था। वीडियो के इस पार्ट में कोई एडिटिंग कोई कटिंग नहीं होगी, फास्ट फॉरवर्ड करके आपको दिखाएंगे। तब तक दोस्तों वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना, कोई क्वेश्चन मन में है तो कमेंट करके पूछ लेना, और यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। दोस्तों Livguard की बैटरी के साथ लगा हुआ inverter लो बैटरी दे रहा है और लो बैटरी की बीप भी आ गई है। एक चौंकाने वाला आंकड़ा जो हमें मिल रहा है कि जो lithium phosphate battery है इसके साथ जो inverter लगा हुआ है अभी तक 500 वाट का लोड इसका टिका हुआ है, जबकि इस बैटरी के साथ 388 वाट का लोड हो गया है, यानी वोल्ट ड्रॉप हो रहे हैं तो लोड भी ड्रॉप हो रहा है। इस बैटरी के वोल्ट ड्रॉप नहीं हो रहे हैं तो इसीलिए 500 वाट तक का अभी तक लोड चल रहा है और एक घंटा 30 मिनट लगभग हो चुके हैं। और हमारी जो लिथियम वाली बैटरी है इसके साथ लगा हुआ inverter ऑफ हो चुका है और समय हम देख रहे हैं पाँच बजकर पाँच मिनट हुआ है, यानी lithium phosphate battery का जो बैकअप आया है वह एक घंटा पैंतीस मिनट का बैकअप यहाँ पर आया है। और Livguard के साथ लगा हुआ inverter भी लो बैटरी देकर ऑफ हो चुका है। लो बैटरी की बीप लगातार आ रही है और इसका बैकअप भी वही लगभग एक घंटा सैंतीस मिनट के आसपास आया है। और लोड इस पर 460 वाट से स्टार्ट हुआ था और लास्ट में 360 वाट तक चला है।
और दोस्तों Livfast की बैटरी के साथ लगा हुआ inverter भी लो बैटरी देकर ऑफ हो चुका है। पाँच बजकर सत्रह मिनट हुई है, यानी Livfast की बैटरी ने एक घंटा पैंतालीस मिनट का बैकअप दिया है। तीनों inverter लो बैटरी देकर ऑफ हो गए हैं। एक बार इनको ऑन करके इनके डिस्प्ले देख लेते हैं कि कितने यूनिट इन्होंने प्रोड्यूस की है। Livfast की बैटरी के साथ लगा हुआ डिस्प्ले दिखा रहा है कि इस बैटरी से हमें पॉइंट सेवन एट यूनिट मिला है। लिथियम फॉस्फेट बैटरी से पॉइंट एट टू यूनिट मिला है और Livguard की बैटरी से पॉइंट सिक्स एट यूनिट हमें मिला है। दोस्तों, इस वीडियो का जो मुख्य बिंदु रहा है वह यह रहा कि इस बैटरी का परफॉर्मेंस इन दोनों बैटरियों से अच्छा रहा है, क्योंकि बैकअप के समय यहाँ हमें सबसे अधिक यूनिट मिल रही है और charge होने में इसने सबसे कम यूनिट कंज्यूम की थी। बैकअप एक घंटा पैंतीस मिनट रहा है, इसका भी एक घंटा पैंतीस मिनट रहा है, लेकिन इसका एक घंटा पैंतीस मिनट का बैकअप 500 वाट लोड पर रहा है। इसका औसत लोड 500 वाट चला है, इसका औसत लोड 410 वाट चला है, यानी इसने इसके बराबर बैकअप दिया है, लेकिन 100 वाट लोड अधिक था। लोड अधिक इसलिए रहा क्योंकि इस बैटरी के वोल्ट ड्रॉप नहीं हुए और वोल्ट ड्रॉप न होने के कारण लोड अधिक रहा। तो यदि इस पर भी 410 वाट लोड चला होता तब इस बैटरी का बैकअप होता लगभग दो घंटा, और दो घंटे बैकअप का मतलब इन दोनों बैटरियों से इसका बैकअप अधिक मिलता। दोस्तों, वैसे तो आपने सब कुछ कैमरे के सामने देख ही लिया है। अब इनका पावर लॉस हम आपको बता देते हैं कि कौन सी बैटरी ने यहाँ पर कितना एनर्जी का लॉस किया है। जैसे Livfast की बैटरी है, औसत लोड 440 वाट रहा है और वन आवर 45 मिनट का इसने बैकअप दिया है और इस सिस्टम का एनर्जी लॉस रहा है 62 परसेंट। लिथियम फॉस्फेट बैटरी 500 वाट का एवरेज लोड चला है और बैकअप रहा है वन आवर 35 मिनट। इस सिस्टम ने एनर्जी लॉस किया है 45% का, जो कि बहुत कम है दूसरे सिस्टम की अपेक्षा। इस बैटरी पर एवरेज लोड चला है 410 वाट का और इसका बैकअप रहा है वन आवर 37 मिनट। इस सिस्टम का पावर लॉस रहा है 68 परसेंट। यह दोनों बैटरी 150 AH की हैं, थ्री ईयर इनकी रिप्लेसमेंट वारंटी है और दोनों का ही रेट 12,700 इस समय है। अलग-अलग जगह से अलग-अलग सेलर से सौ दो सौ रुपये ऊपर नीचे हो सकता है। लिथियम फॉस्फेट बैटरी जिसकी रिप्लेसमेंट वारंटी फाइव ईयर की है और 24,500 इसका इस समय प्राइस है। और इस बैटरी के संबंध में सेल परचेज की बात मैं नहीं करूंगा, क्योंकि अभी इंडिया के अंदर लिथियम बैटरी या लिथियम फॉस्फेट बैटरी या लिथियम प्रिज्मेटिक बैटरी बहुत अधिक प्रचलन में नहीं है।
लिथियम
बेशक यह बैटरी बहुत पावरफुल होती है, जैसा कि आपने देखा है कि 84 एम्पियर की बैटरी ने इन 150 एएच की बैटरी को यहाँ पर मात दी है।
जैसा कि आपने
परंतु नंबर एक, इनकी रीसेल वैल्यू कुछ भी नहीं है। यह बैटरी तीन चार साल चलने के बाद भी फोर फाइव थाउजेंड के आसपास दे जाती हैं। दूसरी बात, बहुत अधिक प्रचलन में न होने के कारण यदि आप इसको ऑनलाइन या कहीं से ले लेते हैं और बीच में बैटरी ख़राब हो जाती है तो आपको सर्विस में या रिप्लेसमेंट में परेशानी हो सकती है। तो यदि आप खरीदना चाहते हैं, सर्विस और रिप्लेसमेंट की कंडीशन को भी जांच परख कर तभी बैटरी खरीदें। दोस्तों, पिछली कुछ वीडियो पर व्यूवर के बहुत अहम कमेंट आए हैं, जिनमें से तीन चार कमेंट मैं ले रहा हूं। एक तो व्यूवर पूछते हैं कि क्या यह वीडियो प्रमोशन वीडियो है, स्पॉन्सर वीडियो है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इनमें कोई भी वीडियो प्रमोशन वीडियो या स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, क्योंकि यदि हम किसी कंपनी का प्रमोशन करेंगे, पैसे लेकर प्रमोशन करेंगे, तब प्रोडक्ट की हम पूरी डिटेल, पूरी सच्चाई नहीं बता सकते। तो जो भी वीडियो स्पॉन्सर वीडियो होंगी, प्रमोशन वीडियो होंगी, ऐसी वीडियो पर आप हमारे चैनल पर स्क्रीन पर लिखा हुआ देखेंगे कि यह वीडियो स्पॉन्सर वीडियो है। एक कमेंट आता है कि यदि लोड कम है तो बैकअप पर क्या प्रभाव पड़ेगा। दोस्तों, यदि लोड कम रहता है तो बैकअप अधिक मिलता है और यदि लोड ज़्यादा रहता है तो बैकअप कम मिलता है। व्यूवर के कमेंट आते हैं कि हमें कौन सी बैटरी या कौन सा inverter लेना चाहिए। दोस्तों, इस संबंध में मैं आपको बता दूं कि जितनी भी बैटरियों का या inverter का हमने डेमो आपको दिखाया है, यह सभी अच्छे प्रोडक्ट थे। टेस्टिंग के समय जो प्रोडक्ट पास नहीं होते, फेल हो जाते हैं, उनका न तो हम आपको वीडियो दिखाते हैं और न ही उनका नाम लेते हैं। तो मैं डायरेक्टली आपको यह नहीं बता सकता कि आप फला कंपनी का फला प्रोडक्ट न लें। डायरेक्टली किसी प्रोडक्ट को मना करना हमारे लिए बड़ा मुश्किल का कार्य होता है, चैनल पर दिक्कत आ जाती है। तो आप संकेत समझें, इशारों में समझें कि जिन प्रोडक्ट का मैं नाम नहीं ले रहा हूं, रिव्यू नहीं दिखा रहा हूं, उन प्रोडक्ट से आप बचें। और जो प्रोडक्ट मैं दिखा भी रहा हूं, जिनको अच्छा हम बता भी रहे हैं, उन प्रोडक्ट को भी आप तभी खरीदें यदि उन प्रोडक्ट की सर्विस आपके डिस्ट्रिक्ट में ईजिली हो। यदि इनमें से भी किसी प्रोडक्ट की सर्विस आपके डिस्ट्रिक्ट में ईजिली अच्छी नहीं है तो उस प्रोडक्ट को भी आप न लें। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में इन बैटरियों के संबंध में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके शेयर कर देना, इससे चैनल को सपोर्ट मिलता है। और यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।